तो असलाम उलेकुम डियर स्टूडेंस इस मौहमद नवीज जाफर जी स्टूडेंस आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे वह हमारा इंतहाई इंप्टन टॉपिक और इंधाई इंपॉडर जी यह वह चैप्टर च्पर नुबर सिक्स की डिसक्शन करेंगे सरकल क्या एकल्स फेर हेंगे सब को लेकर चलेंगे आज इस टॉपिक इस लेक्षग के अंदर लेक्टिर सीरीज पे एक आपके पास कौन है और एक प्लेइन है तो अगर मैं आपको इस तरह से थोड़ा इमैजन करें कि कौन जो आप तसबर करें दरा यह कौनिक सेक्षन में यह आपके पास कौन है और इस पे ये आप के पास एक plane है तो जब एक cone और एक plane का connection आप बनाते हैं ये axis of the cone बिल्कुल इसके middle से ये चीज़ है axis of the cone अगर एक plane को एक cone के axis के बिल्कुल perpendicularly ले के आए और वो इसको perpendicularly कट करें ये ये बिल्कुल इसके axis के perpendicularly कट करें तो अगर आप इसका उपर वाला region देखें कि क्या शेप बनती है तो वो students एक circle बनेगा so circle और कैसे generate होता है basically that is the connection of plane and cone and plane when plane cuts the cone perpendicularly to the axis of the cone तो फिर आपके पास वहां से एक circle बनता है और अगर इस plane को slightly थोड़ा सा title कर दिया जाए थोड़ा सा slightly move कर दें आप 90 के angle से different कर दें तो उससे आपके पास एक ellipse बनेगी जो diagram होगी अगर आप उसके इसको nap बोलते हैं अगर आप plane उसके एक नैप में से इस तरह गुजार दें तो आप इस टाइप की कुछ शेप देखेंगे अगर आप कोन को imagine करें इस तरह से काटें अगर आप parallel to the axis of the cone तो आप देखेंगे वहां से आपके पास एक जो है पैरा बिल्वा की शेप बन जाएगी और अगर यह कोन आपका डबल नैप के साथ इस तरह है तो एक शेप इस तरह से plane काटें एक नीचे से यह शेप बन जाएगी एक उपर से यह शेप बन रहे तो बोलते हैं हाइपर बोला हमारा जो बिसिकली अफ सबसे पहले ट्रोपिक है जिसके हो भी कि चलूगा वो haya सानकृ किया है और संकल की कि यर्यन को मैंडरा आभ करना impactRe acab Sarah prank कि कि अभे जब हमसे कूफ पूचता है वाइट सर्कल तो हमारे जहन के इंदर एक ख्याल कए ऐसा सेट है जो किसी एक फिक्स्ट पॉइंट से ऐक Rolling डिस्टेंस पहोते हैं सो कैसे कि यह मेरे पास एक फिक्स पॉइंट यह एक सैट उफ व पॉइंट साविया जो चल रहा है यह तमाम circle का हिसा बनते जाएंगे अगर यह इस fix point से equal distance पर इसारे तो यह आपके पास क्या बन जाता है circle so definition दोबारा तुन ले a set of points which are equidistant from a fixed point that is called a circle the fixed point is called center of the circle and the fixed distance the equidistant is called radius of the circle अब बात करते हैं इसकी derivation पर कि derivation of the equation of circle क्या है students उसको मैं जरा आप के सामने लेकर आता हूं derivation of the equation of circle जब मैं derivation पर बात करता हूं तो देखें मैंने general point let p of xy be the any point p of xy be the any point यह आपके पास कोई भी एक point है that p of xy be the any point ठीक हो गया जो generally move कर रहें different points उनमें से मैंने p of xy ले लिया and let c of hk be the center be the fixed point कर लें जिसको हमने का with a fixed point और fixed point actually क्या है उसका center यह आपके पास उसका fix point जो है वो सेंटर को रिप्रतन कर रहा है इसी तरह students and the fixed distance the fixed distance जो है आपके पास वो जो है students वो आ रहे हैं इसको fix भी कह सकते हैं को distance भी कह सकते हैं is r let's say that उसको मैंने r कह दिया so by the definition आपके पास इसकी क्या बनेगी by the definition of the equation of server by the definition of circle cp distance that is equals to r देखे definition में मैंने क्या आगा the set of points which are equal distance from a fixed point points का वो सेट जो के एक fixed point से equal distance पे है तो that is cp is equals to r हो गया अब cp two point distance formula आपको पता है तो वो आपके पास हजाएगा x minus h square plus y minus k square square root is equals to r so यह distance formula हमने लगा दिया इन दो points पे दोने तरफ square ले ले एक्स minus h square plus y minus k square is equals to r square so which is the equation of circle when the center is hk and the radius is r यह आपके पास equation of circle आगी इसके बाद स्टूडेंट सरा देखिएगा अगर मैं यहां पर if kuch conditions बता देता हूं if hk जो है वो मैं यहां पे 00 ले लेता हूं यह नहीं कि आपका जो center है वो मैं origin पे ले जाता हूं तो अगर center origin पे जाता है तो then it implies that इसको one कह रहेते हैं हम तो then one implies x square plus y square is equals to r square which is the equation of circle with center is at origin यह equation of circle जिसका center origin पे और इसी में अगर students if मैं यहां पे r को one कर देता हूं तो फिर one implies यह जाएगा x square plus y square is equals to one और इसको हम बोलते हैं unit circle चीक हो गया अगर मैं r को यहां पे zero कर देता हूं तो फिर one implies x square plus y square is equals to zero और इसको हम बोलते हैं point circle तो यह point circle हो गया अच्छा अगर यही बात आपको वह जैसे मैं आगाज में plane और कोन के बारे में थोड़ी discussion की तो वहां से relate करके बताऊं तो अगर एक plane जो है किसी कोन के vertex में से गुदरे vertex को touch करें perpendicularly to the axis of the cone सो फिर वहां से जो बिलकुल lower edge को अगर आप touch करवा दें तो वहां से जो आपके पास shape बनती है उसको हम कहते हैं कि यह point circle है so students इसके बाद हम इससे आगे थोड़ा move करते हैं और अब हम जाते हैं कि इसकी एक और टाइप की यहां से मैं आपको बताने रगा हूं second degree जो general equation है आपके पास general equation वह हमारे पास बनती है ax square plus by square plus 2gx plus 2hxy plus 2gx plus 2fy plus c is equals to 0 यहां गया अगर आप चाहते हैं कि यह equation of circle बन जाए यहां से circle बने तो इसमें एक condition है सकता है कि आपका number one a और वी जो है वह वाना चाहिए मतलब कोफिशन्ट of x square and y square क्या ओने चाहिए one in other wise वह equal जरूर होने चाहिए वह हम उसको आगे questions में भी देखेंगे और number two है कि h is equals to zero हो इनके इससे मुराद है कि आपका जो coefficient of x and y हैं वह वह बन हो जाए और number two जो है there is no product term there is no product term of x and y x और y की कोई भी product term नहीं होगी इन दोनों conditions को इस पर अप्लाई करें इसका coefficient वान इसका coefficient वान इसको खतम कर दें टू जी एक्स प्लस टू एफ वाई प्लस सी इकोल स्टू जिरो इसको हम equation of circle बोलते हैं अब इस equation of circle को हम कैसे मानें कि एक्वियन of circle हमने तो पड़ा हुआ है एक्स माइनस h square प्लस y माइनस square square equals to r square तो यह equation of circle कैसे बनती है दर अगोर कीजेगा इसको पहले ऐसे लिखने स्कोर पलस डू जी एक्स प्लस वाई स्कूर प्लस टू एफ वाई प्लस सीज इकोल स्टू जिरो अबिडर इसका square कम्प्लीट करने के लिए आपके बास x square प्लस टू जी एक्स में जी स्कूर अड़ कर दें और जो इदर ऐड कर रहे तो इसको इदर लाके माइनस करने हैं अब स्ट्रूइंट की गौर कीजएगा कि यह बन गया X प्लस जी का स्क्वेर प्लस Y प्लस F का स्क्वेर इस इकुल्स टू जी स्क्वेर प्लस F स्क्वेर माइनस C, अगर आप equation of circle देखते हैं तो उसके धर्मयान में यहाँ पे negative sign होता है, so इसको आप लिख लें, x minus into minus g square plus y minus into minus f square is equals to g square plus f square minus c, so यहाँ पे हमारे पास which is equation of circle, which is equation of circle with center is at, with center minus g minus f and radius, radius आपके पास क्या आगया, r is equals to g square plus f square minus c square root, so that is the equation of circle, so dear students, यहाँ के पास थोड़ा था introduction था, circle क्या है और उसकी जो equation है, उसको किस तरह से हमने drive किया, यह उसके बारे में थोड़ी information थी, उमीद है, आपको यह lecture समझाया होगा, फिर भी किसी किसम का कुछ सवाल हो, किसी का किस अघादा थार, बहुशे किसी कुछ सवारा किसी का थाहा ही, आपको यह, इज झाल झाल